एल्ट स्टॉक्ष री यूट्टू चैनल तो आज हैं इन्दीन चोप्रेसंट कोफ़ने के आप में स awakी स्फटॉकरेशंट के बात करने वाले और गलते सक्तिव सबैत्सट पे देखने ले रि पारे पाइल कोफ़ेशं के लिए तो इंदिए 1.85 लेवल पे उपना तो हाइब बना चुका था तगरीबान 122.15 का आप आप देख सेथे कि लो है 121.05 का तगरीबान अभी करेंटली बना चुका है और लो सुपह में उपन होते हैं अच्छी मोमेंट की ती पर उपर 122 लेवल पे रिजिशन लगा रिजिशन लगते याप सब्सक्राइब को मिली और जो प्रिवेश क्लोजिंगे आप देख सेथे कि 121.70 उसको भी ब्रेक आउट के अभी रिसेटली निचे ट्रेडिंग करा है जैसे कि 121 लेवल का आप देख सेथे कि सपोर्ट लेता हो नजर आ रहा है इंडियन ओयल को प्रेशन सब्सक्राइब बissements to buy होता है तो एफर पर फिर सब्सक्राइब को मिल सकते है और जो प्रिवेश क्लोजिंग का रिश्टन फिर से हेप उपक जाता है तो लगने के चांस मिंगे सकती हैं डिविडेंट की भी बात किया तो 8.66% का डिविडेंट इल्ड है आपे इंडियन ओयल कॉफरेशन स्टॉक का तो इंडियन ओयल कॉफरेशन स्टॉक की बात की जा तो पिछले पांस दिनों की मोमेंट डेख सकते हो तो गिर आउट के बार एक अच्छी रिकावरी की पर गया आप डेख सेथे 122 लेवल जो है तो इस विक के अंदर बहुत स्टॉंग इंपर्टन लेवल बन चुकिए वह इसका रिजिशन लेता हुआ नजर आया है इंडियन ओयल कॉफरेशन स्टॉक तो करेंटली वन मन की भी बात देखी जाए तो वन मन में आप लोगों को सेम निय आया है इंडियन ओयल कॉफरेशन स्टॉक तो इस लेटेश अब्लेट अपर बेसे इंडियन ओयल कॉफरेशन स्टॉक के लिए